हाय दोस्तों, आठ बज चुके जैसे कि आप सभी को बताया, हफ्ते में तीन दिन हमारा लाइव क्लास होता है। जो तीनों दिन लाइव क्लास होता है एकदम क्वालिटीदार वीडियो होता है। तो आज का जो टॉपिक होगा बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट आप लोगों के लिए। मैं ढूंढ ढूंढ के भाई जीके और GENERAL SCIENCE के क्वेश्चन इंक्लूड किया है। मान के चलना यहाँ से बहुत सारा क्वेश्चन आपके एग्जाम में कॉमन आ जाएगा। तो जिन बच्चों को मेरे इस फौजी सर से आपको पढ़ना है तो ये तीनों दिन आप याद करके आ जाना, रविवार शाम आठ बजे, बुधवार शाम आठ बजे और शुक्रवार शाम आठ बजे। तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बाजू में बेल आइकन दबा देना। भाई ये मैं फौजी आपको भी बनाऊंगा फौजी, बस एग्जाम तक टिक रहो। तो बढ़ते हैं हम आज की फर्स्ट क्वेश्चन। फर्स्ट क्वेश्चन बहुत ही अच्छा क्वेश्चन पूछा है कि which of the following state the largest produce of gypsum, यानी कि निम्न में से कौन सा राज्य जो होगा वो सबसे ज्यादा जिप्सम उत्पन्न करता है।
की ओर।
तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर जो होगा वो राजस्थान, यानी कि एक नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर जो होगा वो ऑप्शन ए होगा। तो बढ़ते हैं हम दो नंबर क्वेश्चन की ओर। दो नंबर क्वेश्चन पूछा है कि which of the following place is not related to railway manufacturing, यानी कि निम्न में से कौन सा जगह जो होगा वो रेलवे निर्माण से संबंधित नहीं है, आपको बताना है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर जो होगा वो ऑप्शन डी लुधियाना होगा, ठीक है, इसका ध्यान रख लेना है। तो बढ़ते हैं हम तीन नंबर क्वेश्चन की ओर। तीन नंबर क्वेश्चन पूछा है the highest yard of rice per hectare in India in, यानी कि भाई भारत में प्रति हेक्टर चावल सब सर्वाधिक किस राज्य में उत्पन्न होता है, तो होगा भाई वेस्ट बंगाल, यानी कि पश्चिम बंगाल में स्थित होगा। और पश्चिम बंगाल की राजधानी जो होता है वो कोलकाता होता है, और कोलकाता में जो होता है ईडन गार्डन स्थित है, विक्टोरिया मेमोरियल भी स्थित है। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो होता है वो सुंदरबन कहाँ पर स्थित होता है, वो होता है भाई पश्चिम बंगाल, यानी कि वेस्ट बंगाल में स्थित होता है। और सुंदरबन किस लिए प्रसिद्ध है, बहुत बार इंडियन आर्मी के एग्जाम में पूछा गया है। तो सुंदरबन जो होगा वो रॉयल बंगाल टाइगर के लिए फेमस होगा, ठीक है। तो बढ़ते हैं हम चार नंबर क्वेश्चन की ओर। चार नंबर क्वेश्चन पूछा है कि Yangon is situated at the bank of river, यानी कि यांगून डैश नदी के किनारे स्थित है, आपको बताना है। तो यांगून जो होगा वो इरावती, यानी कि ऑप्शन बी होगा चार नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर। तो बढ़ते हैं हम पांच नंबर क्वेश्चन की ओर। पांच नंबर क्वेश्चन पूछा है कि अलमट्टी डैम इज मतलब देखो बे, मतलब being built on which river, यानी कि अलमट्टी बांध किस नदी पर बनाया गया है, आपको बताना है। तो अलमट्टी बांध जो होगा वो कृष्णा नदी पर बनाया गया है, इसका ध्यान रख लेना, यानी कि ऑप्शन सी होगा पांच नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर। तो बढ़ते हैं हम छह नंबर क्वेश्चन की ओर। छह नंबर क्वेश्चन पूछा है कि what was the during of eight five year plan, यानी कि भाई एट फाइव ईयर प्लान कौन से समय काल में हुआ था, तो होगा भाई ऑप्शन सी उन्नीस सौ चौहत्तर से लेके उन्नीस सौ उनासी तक हुआ था, यानी कि नाइनटीन सेवेंटी फोर से लेकर नाइनटीन सेवेंटी नाइन तक हुआ था। इसका ध्यान रख लेना, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और आज जो क्वेश्चन करवाऊंगा मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होगा, क्योंकि भाई हफ्ते में जो तीन दिन भी वीडियो आएगा एकदम क्वालिटीदार मेरा वीडियो होगा, ठीक है। तो बढ़ते हैं हम सात नंबर क्वेश्चन की ओर। सात नंबर क्वेश्चन पूछा है कि अहमदाबाद इज फेमस फॉर, यानी कि अहमदाबाद किस लिए प्रसिद्ध है, आपको बताना है। तो अहमदाबाद जो होगा वो टेक्सटाइल यानी कि कपड़े के लिए फेमस होगा, ठीक है, इसका ध्यान रख लेना है। तो बढ़ते हैं हम आठ नंबर क्वेश्चन की ओर। आठ नंबर क्वेश्चन पूछा है कि what is the age of retirement of a जज ऑफ सुप्रीम कोर्ट, यानी कि सर्वोच्च न्यायालय की न्यायाधीश की रिटायरमेंट आयु क्या है आपको बताना है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर जो होगा वो ऑप्शन डी पैंसठ साल होगा, ठीक है, इसका ध्यान रख लेना, यानी कि आठ नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर जो होगा वो ऑप्शन डी होगा। तो बढ़ते हैं हम नौ नंबर क्वेश्चन की ओर। नौ नंबर क्वेश्चन पूछा है the city of Patna is situated on the bank of which river, यानी कि पटना शहर किस नदी के किनारे स्थित है आपको बताना है। तो पटना शहर जो होगा वो गंगा नदी के किनारे स्थित है और बनारसी, कानपुर ये तीनों शहर, बनारसी, कानपुर, पटना ये तीनों शहर गंगा नदी के किनारे बसा है और दिल्ली, आगरा, मथुरा ये तीनों शहर जो होगा वो यमुना नदी के किनारे बसा है और गोदावरी नदी के किनारे, मतलब देखो, मतलब गुवाहाटी जो होता है वो ब्रह्मपुत्र नदी के किनारे बसा हुआ होता है, ठीक है, इसका ध्यान रख लेना है। तो बढ़ते हैं हम दस नंबर क्वेश्चन की ओर। दस नंबर क्वेश्चन पूछा है कि Badrinath situated on which river, यानी कि बद्रीनाथ किस नदी पर स्थित है आपको बताना है। तो बद्रीनाथ जो होगा वो अलकनंदा नदी पर बनाया स्थित है, आपको बताना है बद्रीनाथ, यानी कि भाई ऑप्शन सी होगा पांच नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर। अगर आपको इस तरह से पूछ ले कि गोवा किस नदी के किनारे बसा है तो गोवा जो होगा वो महानंदी मतलब महादेवी होगा, ठीक है, यानी कि ऑप्शन ए होता तब राइट आंसर, ठीक है। तो बढ़ते हैं ग्यारह नंबर क्वेश्चन की ओर। ग्यारह नंबर क्वेश्चन पूछा है कि which is the largest man made lake, यानी कि सबसे बड़ा मानव निर्माण झील कौन सा है आपको बताना है। तो सबसे बड़ा मानव निर्माण झील जो होगा वो गोविंद सागर होगा। और जैसे कि आपको पता है भाई मैं फौज का ड्यूटी करता हूँ, ऊपर से आप लोगों के लिए वीडियो लाता हूँ, तो भाई इस फौजी भाई के लिए एक लाइक कर देना। फौज का ड्यूटी में भी मेहनत करता हूँ हर रोज और आप लोगों के लिए वीडियो भी लेके आता हूँ, तो प्लीज़ यार इस फौजी भाई के मेहनत के ऊपर एक लाइक कर देना। और सारा कुछ फ्री में मैं पढ़ाता हूँ, पीडीएफ भी आपको फ्री में देता हूँ, टेलीग्राम ग्रुप में ऑलरेडी हमने पीडीएफ डाल दिया है, जिन बच्चों को चाहिए आप फ्री में डाउनलोड कर सकते हो मेरे भाई, टेलीग्राम ग्रुप में ऑलरेडी पड़ा हुआ है, तो जिन बच्चों को चाहिए भाई डाउनलोड कर लेना। क्योंकि अगर आप सारा मेरा पीडीएफ पढ़ लेते हो, ईमानदारी से मेरा सारा क्लास फॉलो करते हो, तो इस फौजी भाई के ऊपर विश्वास करो, आपके फौज की वर्दी पहनने से कोई नहीं रोक सकता, इसी साल मिल जाएगा, बस आप ईमानदारी से पढ़ाई करते रहो। तो यार बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन यानी कि बारह नंबर क्वेश्चन की ओर। बारह नंबर क्वेश्चन पूछा है कि which country has the longest constitute, यानी कि किस देश का संविधान सबसे बड़ा है आपको बताना है। तो जैसे कि आप सभी को पता है हमारे भारत यानी कि इंडिया का संविधान जो होता है वो सबसे बड़ा होता है, ठीक है, इसका ध्यान रख लेना है। तो बढ़ते हैं हम तेरह नंबर क्वेश्चन की ओर। तेरह नंबर, और एक चीज बोल दो भाई, जापान को जो होता है वो उगते हुए सूरज का देश कहा जाता है, यानी कि लैंड ऑफ राइजिंग सन। और भाई मिडिल नाइट सन यानी कि मध्यरात की सूरज जो होगा वो नॉर्वे को कहा जाता है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था। तो बढ़ते हैं हम तेरह नंबर क्वेश्चन की ओर। तेरह नंबर क्वेश्चन पूछा है कि which place which place known as the roof of the world, यानी कि किस किसको दुनिया का छत के रूप से जाना जाता है आपको बताना है। तो दुनिया के छत के रूप से जो होगा वो तिब्बत को जाना जाता है। अगर आपको क्वेश्चन इस तरह से पूछ ले कि फर्स्ट पेपर करेंसी यानी कि फर्स्ट कागज के नोट किस देश ने प्रचलन किया था, तो होगा भाई चाइना ने किया था। और फर्स्ट अम्ब्रेला यानी कि छतरी का भी मतलब चाइना ने किया था, ठीक है, इसका ध्यान रख लेना। तो बढ़ते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन यानी कि चौदह नंबर क्वेश्चन की चौदह नंबर क्वेश्चन पूछा है कि how many countries are in SAARC, यानी कि सार्क में कितना देश है आपको बताना है। तो सार्क में जैसे कि आप सभी बच्चों को पता था सार्क में सात देश होता है, पर देखो अभी नया जो है वो भाई अफगानिस्तान भी जुड़ गया है, ठीक है। तो टोटल सार्क में जो होगा वो आठ देश हो गया। अगर आप गूगल में डायरेक्टली सर्च करोगे तो सात देश दिखाएगा, पर टोटल जो देश दिखाएगा नीचे आप जरा उसको चेक कर लेना, वो आठ देश होता है, ठीक है। देखो जैसे कि मैं बोल रहा हूं सुन लेना, ठीक है। बांग्लादेश, भूटान, इंडिया, मालदीव, नेपाल, पाकिस्तान, श्रीलंका के साथ अफगानिस्तान भी ऐड हो गया है अब सार्क में, यानी कि टोटल आठ देश हो गया, ठीक है। तो और एक बार मैं देश का नाम बोल रहा हूं सुन लेना, ठीक है। बांग्लादेश, भूटान, इंडिया, मालदीव, नेपाल, पाकिस्तान, श्रीलंका और अफगानिस्तान होगा, ठीक है, इसका ध्यान रख लेना है। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन था। तो बढ़ते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन यानी कि पंद्रह नंबर क्वेश्चन की ओर। पंद्रह नंबर क्वेश्चन पूछा है कि where is the capital of Sikkim, यानी कि सिक्किम का राजधानी क्या है आपको बताना है। तो सिक्किम का राजधानी जो होता है वो गैंगटॉक होता है। जयपुर जो होता है वो राजस्थान का राजधानी होता है। और बहुत बार आर्मी के एग्जाम में मिजोरम की राजधानी पूछता है कि मिजोरम की राजधानी जो होता है वो आईजीएल होता है। इम्फाल जो होता है वो मणिपुर की राजधानी होता है, ठीक है। तो इसी के साथ हमारा जीके का पार्ट खत्म होता है। अब बढ़ेंगे हम GENERAL SCIENCE की ओर। तो GENERAL SCIENCE का फर्स्ट क्वेश्चन यानी कि सोलह नंबर क्वेश्चन पूछा है कि what is the pH value of human blood, यानी कि मानव शरीर का रक्त का पीएच मान कितना है आपको बताना है। तो मानव शरीर का पीएच मान जो होता है वो 7.4, यानी कि ऑप्शन भी होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगर आपको क्वेश्चन इस तरह से पूछ ले कि पानी यानी कि वाटर का पीएच मान कितना होता है, तो वाटर का पीएच मान जो होता है वो सात होता है और टोटल पीएच मान जो होता है वो जीरो से लेकर चौदह तक होता है, ठीक है, इसका ध्यान रख लेना है। तो बढ़ते हैं हम सत्रह नंबर क्वेश्चन की ओर। सत्रह नंबर क्वेश्चन पूछा है कि which of the following is not a permanent magnet, यानी कि निम्न में से कौन सा स्थायी चुंबक नहीं है आपको बताना है। तो देखो इलेक्ट्रिक मतलब इलेक्ट्रोमैग्नेट जो होता है वो स्थायी चुंबक नहीं होता है, ठीक है। जब तक आप उसमें बिजली डालोगे तब तक वो इलेक्ट्रिक की मतलब चुंबक की तरह काम करोगे, बिजली खत्म तो चुंबक भी मतलब उसका चुंबकीय मतलब धर्म जो है वो भी खत्म हो जाएगा, ठीक है, इसका ध्यान रख लेना है। और एक चीज मैं आप लोगों को बोल दूं भाई, बार मैग्नेट में जो होता है वो दोनों ओर जो होता है वो मैग्नेटिज्म रहता है, ठीक है, यानी कि चुंबकीय दोनों छोर में सबसे ज्यादा होता है। बार मैग्नेट में बीच में जो होता है वो चुंबकीय जो धर्म होता है वो जीरो होता है, ठीक है। बार मैग्नेट में जी मतलब बीच में जो होता है वो मैग्नेटिज्म जीरो होता है। और एक चीज बोल दूं, सबसे शक्तिशाली चुंबक उन चुंबक को कहा जाता है जिनका नॉर्थ पोल और साउथ पोल यानी कि दोनों मेरू जो होगा वो बिल्कुल पास पास में होता है, वो सब जो चुंबक होता है वो सबसे ज्यादा पावरफुल होता है। जैसे कि हॉर्स शू मैग्नेट जो होता है सबसे पावरफुल होता है, क्योंकि ये दोनों का मतलब पोल जो होता है वो दोनों पास पास रहता है, ठीक है। तो बढ़ते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन यानी कि अठारह नंबर क्वेश्चन की और अठारह नंबर क्वेश्चन पूछा है the bite bite of which parasite cause chikungunya, यानी कि किस परजीवी के काटने से चिकुनगुनिया होता है आपको बताना है। तो भाई मॉस्किटो के काटने से जो होता है वो चिकुनगुनिया होता है, यानी कि अठारह नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर जो होगा वो ऑप्शन ए होगा। और भाई मैं फौज की ड्यूटी करते हुए भी आप लोगों के लिए वीडियो बनाता हूँ, आप बहुत सारे बच्चे लाइक भी करते हो, मेरा वीडियो देखे बिना ही लाइक करते हैं बहुत सारे बच्चे, बहुत ही अच्छा लगता है, बहुत ही खुश होता है यार। प्लीज़ आप सभी बच्चे लाइक कर देना यार, आपके लिए इतना मेहनत करता हूँ यार। टेलीग्राम ग्रुप में सारा पीडीएफ भी दे रखा है, कोई नहीं देगा, कोई यूट्यूबर आपके बारे में नहीं सोचेगा मेरे भाई। मैं आपके लिए सोचता हूँ भाई, फौज का ड्यूटी करते हुए भी आप लोगों के लिए वीडियो बनाता हूँ। तो यार प्लीज़ यार इस फौजी भाई के लिए एक लाइक कर देना मेरे भाई, वर्दी आपको इसी साल मिल जाएगा, बस आप हमारे तक एग्जाम तक टिके रहो। तो बढ़ते हैं उन्नीस नंबर क्वेश्चन की। उन्नीस नंबर क्वेश्चन पूछा है कि which of the following is a poison gas, यानी कि निम्न में से कौन सा एक जहरीला गैस है आपको बताना है। तो पॉइजन गैस जो होता है वो सीओ यानी कि कार्बन मोनोक्साइड जो होता है वो सबसे जहरीला गैस होता है। अगर आपको क्वेश्चन ऐसे पूछ ले कि मार्स गैस किस गैस को कहा जाता है, तो मार्स गैस जो होता है वो मीथेन को कहा जाता है, यानी कि सी एच फोर जो होता है उसका मीथेन का संकेत होता है सी एच फोर। ठीक है, तो बढ़ते हैं बीस नंबर क्वेश्चन की ओर। बीस नंबर क्वेश्चन पूछा है कि when is science day celebrate, यानी कि विज्ञान दिवस कब मनाया जाता है। तो विज्ञान दिवस जो होगा वो अट्ठाईस फरवरी को मनाया जाता है। ठीक है, तो बढ़ते हैं इक्कीस नंबर क्वेश्चन की ओर। इक्कीस नंबर क्वेश्चन पूछा है कि pressure decrease on increase when climb the mountain, यानी कि भाई पढ़ाई चढ़ने पर, पहाड़ चढ़ने पर चढ़ते समय मतलब चाप जो होता है, प्रेशर जो होता है वो कम होता है कि बढ़ बढ़ता है, आपको बताना है। तो जब आप जितना ऊंचाई पे जाओगे प्रेशर जो होगा वो उतना घटता जाएगा। ठीक है, इसका ध्यान रख लेना है। तो बढ़ते हैं हम बाईस नंबर क्वेश्चन की ओर। बाईस नंबर क्वेश्चन पूछा है कि how many long long does the moon take to revolution around the earth, यानी कि चंद्रमा को पृथ्वी के चारों ओर घूमने के लिए कितना टाइम लगता है। तो होगा भाई एट मतलब ट्वेंटी एट डे, यानी कि लगभग जो होता है वो सत्ताईस पॉइंट थ्री टू दो मतलब थ्री टू डे होता है, यानी कि सत्ताईस दशमलव तीन दो दिन होता है, पर उसको अट्ठाईस दिन के हिसाब से काउंट किया जाता है। तो बढ़ते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन, यानी कि तेईस तेईस नंबर क्वेश्चन की। तेईस नंबर क्वेश्चन पूछा है कि how many bone are there in human face, यानी कि मानव शरीर के चेहरे में कितना हड्डी होता है। तो मानव शरीर के चेहरे में जो होता है वो पांच हड्डी होता है, सॉरी चौदह हड्डी होता है, यानी कि ऑप्शन भी होगा तेईस नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर। तो बढ़ते हैं हम चौबीस नंबर क्वेश्चन की ओर। चौबीस नंबर क्वेश्चन पूछा है कि one horse power equal to how much watt, यानी कि एक हॉर्स पावर कितने वाट के बराबर है आपको बताना है। तो एक हॉर्स पावर जो होता है वो सात सौ छियालीस वाट के बराबर होता है। ठीक है, तो बढ़ते हैं हम पच्चीस नंबर क्वेश्चन की ओर। पच्चीस नंबर क्वेश्चन पूछा है कि sound can not travel in which medium, यानी कि ध्वनि किस माध्यम में यात्रा नहीं कर सकता। तो ध्वनि जो होता है वो वैक्यूम यानी कि निर्वात में नहीं यात्रा कर सकता है, सबसे ज़्यादा स्पीड में चलता है ध्वनि भाई सॉलिड चीज़ में, उसके बाद लिक्विड यानी कि तरल चीज़ में, उसके बाद एयर में। ठीक है, इसका ध्यान रख लेना है। तो जिन बच्चों को नहीं मालूम भाई मैं फौज का ड्यूटी करता हूँ इसलिए हर रोज मेरे को लाइव क्लास टाइम नहीं बच्चों को मेरे से इस फौजी भाई से पढ़ना है तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बाजू में बेल आइकन जरूर दबाना।
तो जिन
सब कुछ मेरा फ्री ऑफ कॉस्ट है, एक भी पैसा आपको नहीं लगेगा। पीडीएफ भी अगर आप चाहते हो तो टेलीग्राम ग्रुप में ऑलरेडी पड़ा हुआ है, डाउनलोड कर लेना।
तो आज का वीडियो यही खबर खत्म होता है। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ यार इस फौजी भाई के लिए लाइक कर देना। फौज का ड्यूटी कितना मुश्किल होता है आप लोगों को भी पता है यार, मुश्किल ड्यूटी भी करता हूँ, ऊपर से आप लोगों के लिए वीडियो भी बनाता हूँ यार। प्लीज़ यार एक लाइक तो बनता है, सारे बच्चे जाते हुए एक लाइक कर देना मेरे भाई। तो आज हम आपसे विदा लेते हैं, मिल जाएंगे नेक्स्ट दिन। चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना मेरे भाई, वरना आप बहुत सारा इन्फॉर्मेशन मिस कर सकते हो। बिल्कुल सारा कुछ फ्री है, तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बाजू में बेल आइकन जरूर दबाना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।